दोस्तों, आज हम बात करेंगे टेंगरा मछली के बारे में, लेकिन आज मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहती हूँ। क्या आपको पता है टेंगरा मछली क्या होती है? जी बिल्कुल, शायद आपको पता होगा, लेकिन जो लोग नहीं जानते मैं उन लोगों को बता दूं कि ये मछली करीब 4 से 5 इंच लंबी होती है। टेंगरा मछली को बिहार के पश्चिमी जिले में लोग वजड़ीवा के नाम से जानते हैं। वहीं बिहार के पूर्वी एवं उत्तरी जिलों में इसे पलवा मछली के नाम से भी जाना जाता है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप हमारे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। दोस्तों, कहा जाता है कि इस मछली में चर्बी बहुत ही कम मात्रा में पाई जाती है। अगर हम ये भी कहें कि इसमें चर्बी नहीं होती तो भी दो राय नहीं है। इस मछली में पोषक तत्व ओमेगा थ्री फैटी एसिड, जस्ता, आयोडीन, मैग्नीशियम और पोटेशियम की भरपूर मात्रा होने के कारण यह डायबिटीज, थायराइड से ग्रसित रोगियों के लिए भी काफ़ी फायदेमंद होती है। लो फैट प्रोटीन एवं ओमेगा थ्री के कारण यह दिल के लिए भी लाभदायक मानी जाती है। चिकित्सकों के अनुसार मछली में असंतृप्त वसा यानी ओमेगा थ्री मौजूद रहने के कारण हार्ट अटैक के खतरे को काफी कम करती है। दूसरी ओर जीएस प्रोटीन से भरपूर रहने के कारण यह मांसपेशियों को जहां मजबूत करती है, वहीं त्वचा को ढीले ढाले होने से भी बचाती है। इसमें सैल्मन, ट्राउट एवं सार्डिन जैसे मछलियों के तत्व पाए जाने के कारण मस्तिष्क के साथ तंत्रिका कोशिकाओं के निर्माण के लिए भी काफी आवश्यक मानी जाती है। इतना ही नहीं, मछली खाने वालों को मोतियाबिंद, ड्राई आई सिंड्रोम एवं मैकुलर डीजनरेशन से सुरक्षित रखती है। वही मछली खाने से आपकी आंख की रोशनी को बढ़ाने में काफी लाभदायक माना जाता है। सैल्मन एवं मैकरल तत्वों की मौजूदगी के कारण मछली में विटामिन डी भरपूर मात्रा में उपलब्ध होती है, जो दांतों एवं मसूड़ों को पोषण देता है। यही कारण है कि मछली खाने वाले के दांत ज्यादातर सफेद पाए जाते हैं। मछली के उपयोग करने पर शरीर के सूजन में भी लाभ पहुंचता है तथा यह जानलेवा कोलेस्ट्रॉल लेवल को भी संतुलित रखता है, जिससे लंबी उम्र के साथ भी त्वचा चमकदार बना रहता है। अगर हम टेंगरा मछली के साइज की बात करें तो इस मछली की साइज मात्र 4 से 5 इंच तक लंबे और 1 इंच तक की इसकी अधिकतम मोटाई होती है। साथ ही इसका शरीर का डिजाइन मस्तिष्क पर सूगा पंखी रंग के टीके एवं शरीर पर मटमैला रंग के काले एवं सफेद धारियां होने के कारण यह काफी लुभावना दिखाई देती है। ये मछली आपको बाजार में आसानी से मिल जाएगी। तो दोस्तों, आपको यह वीडियो कैसी लगी आप हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।